Hello and welcome to the eighth lecture of History of Western Architecture series. आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Baroque Architecture के बारे में। तो स्टार्ट करने से पहले इस लेक्चर से या इससे प्रीवियस लेक्चर्स के पीडीएफ आप मेरे Telegram Channel से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो Baroque Architecture से पहले हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं मेसोपोटामियन आर्किटेक्चर से लेकर रेनेसांस आर्किटेक्चर के बारे में। तो ये सारे लेक्चर्स आपको History of western Architecture एक प्लेलिस्ट मिलेगी आपको चैनल पे, तो वहाँ पर उस प्लेलिस्ट को चेक करके आप देख सकते हैं ये इससे प्रीवियस जितने भी लेक्चर्स हैं। आज हम बात करेंगे Baroque Architecture के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। तो starting with the introduction in Baroque Architecture, तो हम समझेंगे कि Baroque Architecture बेसिकली है क्या और ये कहाँ से आया। तो अभी तक जितना हमने आर्किटेक्चर समझा वो रेनेसेंस आर्किटेक्चर तक था। इसके बाद रेनेसेंस के बाद जो स्टार्ट हुआ that is Baroque Architecture. ये समथिंग अराउंड लेट सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास ये इटली में स्टार्ट हुआ था। हमने रेनेसांस आर्किटेक्चर देखा था, वो भी इटली के फ्लोरेंस सिटी से स्टार्ट हुआ था, और ये भी समवॉट Baroque Architecture इटली से ही स्टार्ट हुआ है। ये स्टार्ट क्यों हुआ था? बेसिकली ये स्टार्ट हुआ था जो कैथोलिक चर्चेज हैं या कोई राज्य जीत लिया किसी एक एम्पायर ने, कोई भी स्टेट पर्टिकुलरली स्टेट को जीत लिया उसमें एक अपना रूल इस्टेब्लिश करने के लिए, जो एक sign of victory, see the Catholic churches और जो किंग्स थे उन्होंने as a sign of victory को रिप्रेजेंट करने के लिए ये टाइप से जो बिल्डिंग्स हैं या चर्चेज हैं यहाँ पे डेवलप करना शुरू किया। तो यहाँ पे Baroque Architecture है। अगर इन शॉर्ट Baroque Architecture को हम समझें तो हमें देखने को मिलेगा यहाँ ये थोड़ा ज़्यादा डेकोरेटिव, मतलब कह सकते हैं हाईली डेकोरेटिव आर्किटेक्चर था। रेनेसांस आर्किटेक्चर से ये ज़्यादा डेकोरेटिव था और ये एक रेगुलर या फिर प्रोपोर्शनेट काइंड ऑफ आर्किटेक्चर नहीं था जैसा हम रेनेसांस आर्किटेक्चर में देख रहे थे। ये बिल्कुल प्रोपोर्शनेट नहीं था, ये अपने अपने हिसाब से डेवलप हो रहा था, काइंड ऑफ फ्री फॉर्म हम इसे कह सकते हैं। तो ये फ्री फॉर्म आर्किटेक्चर था। यहाँ अगर इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो इन्होंने यहाँ पे ज़्यादा प्ले किया है फॉर्म के साथ, लाइट और शेडो के साथ। तो फॉर्म, लाइट एंड शेडो के साथ यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलेगा। स्पेन में जो बरूक टर्म है उसका सिंपल सा मीनिंग है इरेगुलर, यानी कि कोई रेगुलरिटी नहीं देखने को मिलेगी हमें यहाँ पर। और एक ऑडली शेप्ड पर्ल, जो कि एक मोती जो कि एक प्रॉपर अपनी शेप में नहीं है। तो ये हमें स्पेन में ये बरूक टर्म का मीनिंग देखने को मिलेगा। और बात करें तो यहाँ पर स्ट्रेट लाइन के बजाय, जो कि हम रेनेसेंस आर्किटेक्चर में देख रहे थे वो स्ट्रेट लाइन का ज़्यादा यूज़ कर रहे थे, तो यहाँ पे स्ट्रेट लाइन के बजाय कर्व्ड लाइन का ज़्यादातर यूज़ किया है, या हम कह सकते हैं ब्रोकन, ब्रोकन लाइंस का ज़्यादा यूज़ किया है। तो एक वहाँ पे इस चीज़ को ज़्यादा एम्फेसाइज करने की कोशिश करी है, या शार्प कॉर्नर्स को यहाँ पे इन्होंने अवॉइड करने की कोशिश किया है। एक टाइप से कर्व आर्किटेक्चर यहाँ पे इन्होंने डेवलप किया है।
तो यहाँ पे जो बिल्डिंग का डेकोरेशन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसको ज़्यादा एलेबोरेट किया है। और शेप्स जो थी, जो सिंपल शेप्स नहीं है यहाँ पर, ज़्यादा थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स शेप्स हमें देखने को यहाँ पर मिलेंगी इन Baroque Architecture. थोड़ी हिस्ट्री की बात करें तो ये Baroque Architecture कुछ पॉलिटिकल और रीजनल सॉरी रिलीजियस इन्फ्लुएंस के साथ स्टार्ट हुआ था। कुछ पॉलिटिकल मतभेद या रिलीजियस अपने रिलीजन को सुपीरियर दिखाने के रेस में इस आर्किटेक्चर का डेवलप हुआ। मेनली यहाँ पर क्या शो करते थे, जो चर्चेस थे वो शो क्या करते थे कि हम ज़्यादा रिच हैं, तो अपनी रिच, अपनी रिचनेस को कैसे शो करते थे वो इन टाइप से बिल्डिंग्स को बना के, इनमें ज़्यादा हाई डेकोरेटिव और बहुत फाइन डेकोरेशंस को यहाँ पे यूज़ करके ये रिप्रेजेंट किया करते थे कि जो रोमन कैथोलिक चर्चेज हैं आर ज़्यादा रिच हैं ये। तो इस वजह से कुछ ये आर्किटेक्चर यहाँ पे डेवलप हुआ। और अगर बात करें आर्किटेक्चर के यहाँ पर हिस्ट्री की, Baroque Architecture की हिस्ट्री की बात करें तो मेनली यहाँ पर तीन टाइम पीरियड में ये डिफाइन किया है, early Baroque, high Baroque and late Baroque architecture. जैसे कि हमने रेनेसेंस में देखा था अर्ली, हाई एंड लेट, तो यहाँ पर भी यूज़ किया है। लास्ट टाइम रेनेसेंस आर्किटेक्चर में माइकल एंग्लो ने अपना सेंट पीटर्स बेसिलिका में का, काम किया था, वो एक रोमन बिल्डिंग है, तो वहाँ पे उन्होंने डोम को डेवलप किया था। तो जो सेंट पीटर बेसिलिका है उसका जो डोम है हम कंसिडर कर सकते हैं एज अ रेनेसेंस आर्किटेक्चर। बाकी का जो सेंट पीटर्स बेसिलिका का जो अदर पोर्शन है वो Baroque Architecture में इंक्लूड करेंगे। तो kind of Saint Peter's basilica जो है वो एक mixture of Baroque and Renaissance architecture है, इसमें हमें दोनों के कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को मिलते हैं। माइकल एंग्लियो के जो लोग थे, जो उनके नीचे जो अंडर जो आर्किटेक्ट काम कर रहे थे, उन्होंने कंटिन्यू किया फसाड को डेवलप करना। जेसुट चर्च का जो फसाड है गेसू में, उसको उन्होंने बनाया और यहाँ से एक इंस्पिरेशन मिलती है, या, या फिर हम कह सकते हैं जो कार्लो मेडर्नो है, ये एक और आर्किटेक्ट है, उन्हें यहाँ से इंस्पिरेशन ली और उन्होंने सेंटा सुसाना का चर्च का फसाड यहाँ पे डेवलप किया। तो एक सेंटा सुसाना जो चर्च का जो फसाड है काफ़ी इंपॉर्टेंट फसाड है और हम इसको कह सकते हैं it's kind of first truly Baroque facade. जो Baroque Architecture में जो पहला ट्रूली बरूक हम जिसे कह सकते हैं वो कार्लो मेडर्नो के द्वारा ही बनाया गया था। ठीक है, तो यहाँ से थोड़ा थोड़ा यहाँ पे आर्किटेक्चर यहाँ से स्टार्ट होना स्टार्ट हुआ है Baroque Architecture. Baroque Architecture की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स हैं, लाइक यहाँ पे आ, ये इनकी पेंटिंग काफ़ी ब्रिलियंट हुआ करती थी, कलरफुल यूज़ हुआ करती थी और थिएट्रिकल और काफ़ी पैशनेट ये अपने आर्ट्स को लेकर थे।
ये ज़्यादा यूज़ क्या करते थे, ये फैसिनेट थे लाइट को लेकर। तो इन्होंने क्या किया अपने लाइट में एम्फेसिस डालने के लिए, तो जो उनका बैकग्राउंड है, कोई भी ऑब्जेक्ट को अगर हमें एम्फेसिस डालना है तो वहाँ का बैकग्राउंड डार्क कर दीजिए तो ऑलरेडी जो ऑब्जेक्ट है वो एम्फेसाइज हो जाएगा। तो सेम इन्होंने यहीं पे लाइट के साथ प्ले किया और बैकग्राउंड को डार्क कर दिया, तो जो उनका फ्रंट है वो बाहर निकल के आया, एक एम्फेसाइज हुआ। इसके साथ साथ जो इनकी पेंटिंग्स है वो काफ़ी इंटेंसिफाई हो चुकी थी in in the terms of facial expressions और ड्रामेटिक मूवमेंट्स। तो इनकी पेंटिंग्स में हमें देखने को मिलता है काफ़ी फेशियल मूवमेंट्स, एक्सप्रेशंस ज़्यादातर इन्होंने एक्सप्रेस करने स्टार्ट किए इन पेंटिंग्स। और वो पेंटिंग इतनी इल्यूजनिस्टिक थी कि वो आफ्टर ऑल एक रियल पेंटिंग लाइक चीज़ें लगने लगी। जो उनका आर्ट था काफ़ी रियल था, तो इसको कह सकते हैं कि एक काफ़ी इल्यूजनिक आर्ट था जो कि हमें एग्जैक्ट रियल लग रहा था देखने में। तो इस टाइप का उन्होंने आर्ट वहाँ पे आर्ट और आर्किटेक्चर डेवलप कर कर चुके थे Baroque Architecture के टाइम पीरियड में। तो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, इनके तीन टाइम पीरियड थे, early, high and late Baroque. Early Baroque के जो पायनियर आर्किटेक्ट थे कार्लो मेडर्नो, तो उन्हें जाना जाता है एक सेंट पीटर्स बेसिलिका जो कि वेटिकन सिटी में है, उनके फसाड को लेके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, और उन्होंने उस फसाड पे काम किया है कार्लो मेडर्नो ने। तो सेंट पीटर बेसिलिका को हम मिक्सचर मानते हैं, एज I said कि रेनेसेंस एंड Baroque Architecture के कंपोनेंट्स हमें दोनों देखने को मिलते हैं इसके अंदर फसाड में। जो डोम है उसे हम रेनेसेंस आर्किटेक्चर के अंदर इंक्लूड करते हैं और बाकी की जो बिल्डिंग्स हैं उसे हम Baroque Architecture में इंक्लूड करते हैं। मेडर्नो से पहले माइकलो एंग्लो माइकल एंग्लो जो उनके प्लान पर काम कर रहे थे, यानी कि सेंट पीटर्स बेसिलिका के प्लान पे काम कर रहे थे, तब माइकल एंग्लो के टाइम पीरियड में जो प्लान था वो एक स्क्वेरिश प्लान था, लेकिन मेडर्नो ने आके उसमें चेंज किया और उन्होंने स्ट्रेच किया इस प्लान को थोड़ा सा, आ, क्या कह सकते हैं, लैटिन क्रॉस, जो काफ़ी चर्चेस के प्लान हमें देखने को मिलते हैं, ये लैटिन क्रॉस में इस प्लान को कन्वर्ट किया, यानी कि इस प्लान को हल्का सा फ्रंट की तरफ से स्ट्रेच कर दिया और ये काइंड ऑफ हमें देखने को मिलेगा बाद में, ये लैटिन क्रॉस देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल जो सेंट पीटर बेसिलिका है उसका प्लान दो पार्ट में डिवाइड हो चुका था। पहला पार्ट था कोर, जो कि सेंट्रल पोर्शन है, ये कोर को डिजाइन किया था माइकल एंग्लो ने, और जो एक्सटेंडेड पोर्शन था जिसे हम नेव कहते हैं, ये वाला जो एक्सटेंडेड पोर्शन है इसको डिजाइन किया था कार्लो मेडर्नो ने। तो दोनों ही आर्किटेक्ट्स का यहाँ पे मिक्सचर हमें देखने को मिलेगा यहाँ के प्लान में। इसके साथ साथ कार्लो मेडर्नो ने माइकल एंग्लो का जो डोम है, जो सेंट पीटर्स बेसिलिका के ऊपर जो इंस्टॉल किया था, उसमें भी कुछ चेंजेस किए थे, मतलब ओवरऑल डोम्स में चेंजेस नहीं किए थे, उसकी प्रपोर्शन को एडजस्ट किया था। प्रपोर्शन को एडजस्ट किया था उसकी वर्टिकल एक्सिस को स्ट्रेच करके, यानी थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्ट्रेच करके उसके प्रपोर्शन को एडजस्ट कर दिया था, ओवरऑल जो डोम का प्रपोर्शन है। तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा सेंट पीटर बेसिलिका, इस डोम के बारे में बात हो रही है। तो यहाँ पे ये प्लान है जो माइकल एंग्लो के टाइम पर सेंट पीटर्स बेसिलिका का जो प्लान था, काइंड ऑफ हम कह सकते हैं स्क्वेरिश प्लान था, ठीक है। इस स्क्वेरिश प्लान को कन्वर्ट किया एक लैटिन क्रॉस में। तो हम यहाँ पे देखने को मिलेगा ये एक लैटिन क्रॉस है और यहाँ जिस क्रॉस का फसाड है, इस फसाड को डिजाइन किया था, मतलब नेव का और फसाड दोनों ही डिजाइन किए हैं कार्लो मेडर्नो ने। ये और डिटेल है प्लेन की। ये डोम जो एक्सटीरियर व्यू डोम का, और यहाँ पे हमें डोम की सीलिंग देखने को मिल रही है। काफ़ी डिजाइनिंग किया हुआ था डोम में। इसके बाद सेकंड फेज है हाई बरूक का। हाई बरूक में दो आर्किटेक्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। पहला है Bernini, this one Bernini and Borromini. तो दो यहाँ पे काफ़ी इन्फ्लुएंशियल आर्किटेक्ट थे जो कि इन्होंने स्टार्टिंग विद रोम, इस रोम में काम करना इन्होंने शुरू किया था और बाद में हाई बरूक के अंडर भी इन्होंने काम किया। तो हम अगर लोरेंजो बर्निनी की बात करें तो इनके दो मास्टरपीस हैं जो कि काफ़ी फेमस हैं। पहला है सेंट पीटर्स बेसिलिका के अंदर ही एक फोर स्टोरी बेल्डाचिन, मतलब बाल्डाचिन इसको हम कह सकते हैं एंट्रेंस गेट के ऊपर एक लगाया जाने वाला डेकोरेटिव एलिमेंट है, इसे हम कह सकते हैं। ये इमेज में जो दिख रहा है ये एंट्री के टाइम पर एक हमें बहुत डेकोरेटिव गेट मिलेगा। तो इस गेट को डिज़ाइन किया था। यहाँ पे चार स्पाइरल कॉलम्स इन्होंने यहाँ पे यूज़ करे हैं। तो ये इनका काफ़ी फेमस और इम्पोर्टेंट मास्टरपीस में इंक्लूड किया जाता है। सेकंड एक इनका मास्टरपीस जो इंक्लूड किया जाता है वो किया जाता है सेंट पीटर का जो स्क्वायर है, ये जो खाली स्पेस है सेंट पीटर बेसिलिका के आगे कभी नोटिस किया होगा आपने इमेज में, तो ये खाली स्पेस है, इसको कहते हैं स्क्वायर, यानी सिटी स्क्वायर ही है, सेंट वेटिकन सिटी का ये सिटी स्क्वायर है। तो सिटी स्क्वायर के साइड में ये एक सीरीज ऑफ कॉलम्स, ठीक है, तो कॉलोनेट्स इसे कहा जाता है। तो इस कॉलोनेट्स को भी डिजाइन किया था लोरेंजो बर्निनी ने। तो ये काफ़ी, ये दो इनके काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क में इंक्लूड किए जाते हैं। बर्निनीज का एक और इंपॉर्टेंट वर्क यहाँ पे मेंशन किया जाता है, the small church of Saint Andrea al Quirinale, ठीक है। तो ये एक सेंट एंड्रिया का एक चर्च है जो कि क्विरिनेल एक रोमन हिल्स है, तो उस हिल के ऊपर इनका चर्च जो इन्होंने डिज़ाइन किया था, तो ये भी एक बर्निनीज के काफ़ी फेमस बिल्डिंग में इंक्लूड किया जाता है। तो इस चर्च का प्लान है, सर्कुलर चर्च है, राइट।
नेक्स्ट फ्रांसिस्को बोरोमिनी। तो ये हाई बरूक के अंदर सेकेंड इन्फ्लुएंशियल आर्किटेक्ट थे बर्निनी के बाद बोरोमिनी। तो इनको कहा जाता था master of curved wall, right. तो इनका काफ़ी डिज़ाइन है जो कर्व वॉल में हमें देखने को मिलती है, तो इसीलिए इनको कहा जाता था master of curved wall architecture. तो बर्निनीज के भी काफ़ी इन्फ्लुएंशियल वर्क है, लेकिन जिसमें से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल जो माना जाएगा, बहुत फेमस है, that is small church of Saint Carlo alle Quattro Fontane. Sorry इसका प्रोनाउंसिएशन क्या है, ठीक है। तो ये भी क्विरिनल हिल जो कि बर्निनीज ने जहाँ पे चर्च बनाया था जिस हिल पे, जस्ट उसी हिल पर भी ये हमें एक और चर्च देखने को मिलेगा। तो ये भी काफ़ी फेमस वर्क है फ्रांसिस्को का। तो ये उसका प्लान और सीलिंग डिज़ाइन यहाँ पे देखने को मिल रही है। इसके बाद जो पोर्शन है that is late Baroque. तो यहाँ पे बरूक इस पॉइंट ऑफ टाइम पर जो Baroque Architecture है वो एक हर्ट बन चुका था वेस्टर्न कल्चर का फ्रांस के अंदर। तो ये डेवलप फ्रांस में हो रहा था, स्टार्टिंग इटली से हुआ था, इटली से डेवलप होके होते होते ये स्प्रेड हुआ और लास्ट में फ्रांस में देखने को मिला। तो जैसे ही फ्रांस में आया लेट बरूक के टाइम पर, तो इस यहाँ पे ऐसा डेवलप हुआ, इसको कहा जाता था the heart of western culture. तो वेस्टर्न कल्चर का यहाँ पर हर्ट हमें देखने को मिलता था। लेट बरूक में एक और आर्किटेक्चर फीचर यहाँ पे डेवलप हुआ था बिल्डिंग्स के अंदर, जो कि था डबल स्लोप्ड मैंसर्ड रूफ। तो डबल स्लोप मैंसर्ड रूफ का यहाँ पे यूज किया। अगर आपको नहीं पता मैंसर्ड रूफ क्या है तो आप मेरी टाइप्स ऑफ रूफ वाली वीडियो में चेक कर सकते हैं, मैंने वहां पे बताया हुआ है कि मैंसर्ड रूफ क्या होता है। तो यहाँ पर लेट बरूक में मैंसर्ड रूफ का यूज करने लगे थे बिल्डिंग्स के अंदर। तो लेट बरूक के अंदर जो मोस्ट फेमस Baroque Architecture है that was magnificent चेटेक्स, जो कि एक हाउसेस हैं और इसको कहा जाता है कि the largest residence on the earth. ये एक टाइम पे सबसे लार्जेस्ट रेजिडेंस था अर्थ का, अर्थ पर लार्जेस्ट रेजिडेंस था। और ये कहा जाता है वर्सिलीज का ग्रेटेस्ट पैलेस था। तो ये एक काफी फेमस वर्क है लेट बरूक के अंदर। तो जो पैलेस था उसका फसाड क्लासिकल बरूक के अंदर हम इसको इंक्लूड कर सकते हैं। और उस फसाड के अंदर मेनली ये क्लासिकल जो बरूक है ये नॉर्दर्न यूरोप का स्टाइल हम इसे कह सकते हैं, नॉर्दर्न यूरोप का क्लासिकल बरूक स्टाइल है। लेकिन यहाँ पे जो एलिमेंट्स यूज़ करे हैं फसाड के अंदर वो एक काइंड ऑफ बरूक एलिमेंट्स यहाँ पे यूज़ किए हैं, जैसे कि इनके स्कल्प्टेड बस्ट या triple string course, double pilasters, ऐसे ही इन्होंने जो एलिमेंट्स यूज़ करे हैं that वो लेट बरूक के एलिमेंट्स हैं जो यहाँ पे यूज़ करे हैं।
तो ओवरऑल अगर हम इसको कंपेयर करें रेनेसेंस आर्किटेक्चर के साथ Baroque Architecture को, तो हमें कुछ पॉइंट्स देखने को मिलते हैं कि रेनेसेंस आर्किटेक्चर में क्या था और Baroque Architecture में क्या था। तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि जो रेनेसेंस आर्किटेक्चर है वो एक क्लैरिटी शो करता है अपने डिज़ाइन में, वहीं आ, हमें Baroque Architecture में वो क्लैरिटी शो नहीं, क्लैरिटी देखने को नहीं मिलती है, क्लैरिटी वो शो नहीं करता, हमें मिक्सचर चीज़ें देखने को मिलती है, काफ़ी कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन देखने को मिलते हैं, तो वो एक सिंपल क्लैरिटी हमें देखने को नहीं मिलेगी। रेनेसेंस क्योंकि एक प्रोपोर्शनल प्रोपोर्शनेट और रूल्स पर काम करता था, तो वहाँ पे हमें एक यूनिफॉर्मिटी देखने को मिलेगी। कई बार हमें प्लान में उन्हें सिमेट्रिकल जो फसाड है वो देखने को मिले थे, सिमेट्रिकल प्लान्स देखने को मिले थे, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पे असिमेट्रिकल फसाड या असिमेट्रिकल प्लान्स देखने को मिलते हैं और यहाँ पे यूनिफॉर्मिटी नहीं है जो कि रेनेसेंस में है। Baroque Architecture में वैरायटी हमें देखने को मिलती है। रेनेसेंस में रेगुलरिटी, हर चीज़ में एक नियम है, यानी कि कुछ रूल्स हैं, कुछ प्रोपोर्शंस हैं, वो यहाँ देखने को नहीं मिलता बरूक के अंदर, हमें कुछ कॉन्ट्रास्ट देखने को मिलता है। तो यहाँ पे इन्होंने कोई एक पर्टिकुलरली एलिमेंट को एम्फेसिस करना है तो उसके बैकग्राउंड में कॉन्ट्रास्ट क्रिएट कर देते हैं, जैसे कि लाइट और डार्क का जो एग्जाम्पल था वो यहाँ पे सूट करता है। इनकी बिल्डिंग्स हैं, इनको कह सकते हैं कि ह्यूमन स्केल पर इनकी बिल्डिंग्स थी। Baroque Architecture के अंदर वो ह्यूमन स्केल पे ना होके एक सुपर ह्यूमन स्केल पर थी, मतलब काफ़ी लार्ज थी और एक मिस्टीरियकल बिल्डिंग्स थी। सिंपल सा इसका हम सिंपल ऐसा समझ सकते हैं कि इन्होंने जो बिल्डिंग्स बनाई थी वो सिंपल बिल्डिंग्स नहीं थी, उनकी कॉम्प्लेक्स बिल्डिंग थी, जो कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन था, कॉम्प्लेक्स प्लान था। ऑन एंड ओवरऑल अगर हम इसको कंक्लूड करें तो रेनेसेंस आर्किटेक्चर से कहीं ज़्यादा, बेहद ज़्यादा यहाँ पे डेकोरेशंस को या फिर ऑर्नामेंटेशंस को यहाँ पे प्रायोरिटी दी गई थी और ओवरऑल ये एक सिंबल था विक्ट्री और रिचनेस को शो करने के लिए। तो I hope आपको समझ में आएगा Baroque Architecture से रिलेटेड जो पॉइंट्स थे। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, आ, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में जो कि है रोकोको आर्किटेक्चर। इससे रिलेटेड आपके कोई डाउट्स हैं या क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए thank you.